हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज फ्रेंड्स बनाने वाले हैं हम दो तरह का नाश्ता जो हम बनाएंगे ब्रेड से। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ब्रेड ले लेना है। यहाँ पर मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पर मैंने हरी मिर्च को भी काट लिया है। तो सबसे पहले हमें ले लेना कढ़ाई और कढ़ाई में हम डाल देंगे यहाँ पर फ्रेंड्स एक छोटी चम्मच तेल। ज़्यादा तेल डालने की भी ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ही तेल डालेंगे। इसके बाद हम फ्रेंड्स डाल देंगे इसमें कुछ सरसों के दाने, थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर हम जीरा, थोड़ा सा डाल देंगे वाइट वाला तिल। और जैसे ये चटक जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और डाल देंगे हम इस पर आधा गिलास पानी। पानी है जैसे ही हमारा खौलने लगेगा तो हमें इसमें फ्रेंड्स डाल देना है जो हमने लच्छे आलू के रखे हुए हैं कद्दूकस करके, तो हमें इसमें इसको छोड़ देना है। स्वाद के अनुसार हम यहाँ डालेंगे नमक, थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर हम एक चुटकी हल्दी, थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर हम जीरा मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला और बस आलूओं को हमें थोड़ा सा पकने देना है। जैसे ही हल्के इसमें दो उबाल आ जाएंगे तो हम इसकी रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। तो मैंने कुछ आलू के लच्छे बचा करके रखे हुए थे, थोड़ा सा मैंने चाट मसाला, हरा धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा प्याज यहाँ पर मिला करके तैयार कर लिया है। स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर भुजा हुआ जीरा, लाल मिर्च पाउडर। तो ये हम बनाएंगे इसकी दूसरी रेसिपी। तो ये उसके लिए सामग्री तैयार हो रही है जब तक वहाँ पे हमारे आलू भी हल्के से पानी में बॉयल हो रहे हैं। तो इस तरह से देखिए हमने ये मसाला लगा करके तैयार कर लिया है। तो अब हम चलते हैं दूसरी रेसिपी के बनाने के लिए। तो उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी गेहूं के आटे की। तो हमने यहाँ पर ले लिया है एक बर्तन और बर्तन में हमने डाल दिया है गेहूं का एक कप आटा। तो आप गेहूं के आटे से बना सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसको मैदा से भी बना करके तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर इसमें डाल देंगे अजवाइन, थोड़ा सा नमक, हरा धनिया, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हम वाइट वाला तिल। और यहाँ पर हमने दो छोटी चम्मच ऑयल को डाल दिया है या फिर आप चाहें तो घी को भी डाल सकते हैं। अब हमें इसमें पानी डाल करके यहाँ पर इसका एक टाइट सा डो लगा करके तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स आज की जो रेसिपी है बहुत ही स्पेशल है, आप एक बार इसको ज़रूर देखिए। और मैं यहाँ बनाने वाली हूँ दो तरह का नाश्ता। इसमें से आपको कौन सी रेसिपी ज़्यादा पसंद आई तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। और आप वीडियो ये मेरा कहाँ से वॉच कर रहे हैं ये मुझे कमेंट करके फ्रेंड्स ज़रूर बताइए। तो अब ये देखिए इस तरह से हमें इसका एक आटा लगा करके तैयार कर लेना है। तो देखिए बहुत ही आसानी से ये आटा लग जाएगा और थोड़ा सा आटा हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, अच्छे से आटा को मसलते हुए लगा करके हमें तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर ये हमारी दूसरी रेसिपी के लिए आटा लग करके तैयार हो चुका है। ज़रा सा मैंने एक बूंद ऑयल और डाल लिया है और बस ये आटा हमें लगा करके थोड़ा सा रख देना है रेस्ट करने को, ताकि हमारा आटा है जो अच्छे से सेट हो चुके। तो अब हम इस आटे की बनाएंगे बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट रेसिपी जो आप कभी भी सुबह शाम इसको बना करके तैयार कर सकते हैं। जब भी आपका कुछ अच्छा स्पेशल खाने का मन हो तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो अब हमें ले लेना है बेलन और बेलन की हेल्प से इसको हमें बेल करके तैयार कर लेना है। तो हमें बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा हमें इसको मोटा भी नहीं रखना है। जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरह से हमें इसको बेल करके तैयार कर लेना है। तो रोटी की तरह ये देखिए मैंने बेल करके तैयार कर लिया है। अब हम ले लेंगे गिलास या कटोरी या फिर आपके पास कटर है तो आप उसको ले लीजिए और इस तरह से इसको काट करके तैयार कर लीजिए। इससे क्या होगा कि ये एक शेप से बन करके तैयार होंगे, कोई भी छोटा या बड़ा बन करके तैयार नहीं होगा और हमारा काम भी बहुत जल्दी हो जाएगा। जो बचा हुआ आटा है तो इस तरह से इसको अलग कर लेंगे और इसको भी इसी तरह से बेल करके हम तैयार कर लेंगे। अब आपको क्या करना है, ये जो हमने छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बनाई हुई हैं और यहाँ पर हमने जो आलू वाली फिलिंग तैयार की हुई थी, इसको हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा रख लेंगे और इसकी एक बॉल्स बना करके हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको बनाते समय थोड़ा एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमने आलू वाला बैटर तैयार किया हुआ है, थोड़ा सा नमक डालने के बाद पानी को छोड़ देता है तो हमें आलूओं को अच्छे से निचोड़ लेना। उस समय मैंने वीडियो नहीं शूट कर पाया था तो मैंने आपको बता दिया। तो इस तरह से हमें सभी बॉल्सों को बना करके तैयार कर लेना है। तो आलूओं को हम थोड़ा सा भरेंगे या इस तरह से इसको चिपका करके हम एक बॉल का सेब इसको दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये नाश्ता बन करके तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना, ले लेना है ये अप्पे वाला स्टैंड और इसमें हमें थोड़ा थोड़ा सा एक एक बूंद ऑयल को डालना है सभी सांचों में और बस जैसे ही ये स्टैंड हमारा गर्म हो जाएगा तो गैस को हम कर देंगे बिल्कुल स्लो और ये यहाँ पर अप्पे के सांचे में हम ये अपने बॉल्स बना करके यहाँ पर रख देंगे। तो है ना फ्रेंड्स, इसको बनाना कितना आसान, बस इसको पकाते समय थोड़ा सा ध्यान रखना है कि गैस को हमें स्लो रखना है, क्योंकि हमने यहाँ पर जो आलू का इस्तेमाल किया है वो कच्चा आलू है तो हमें इसको पकने देना है और इस तरह से धीमी धीमी आंच में पकाएंगे तो ये बहुत ही नाश्ता क्रिस्पी बन करके तैयार होगा और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। तो ये अगर अगर आप भी कम तेल में ये नाश्ता आ, कम तेल में यदि आप कोई चीज़ बनाना चाहते हैं तो एक बार इस नाश्ते को आप बना करके ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरह से देखिए धीमी धीमी आंच में जितने भी मेरे पास ये छोटा वाला अप्पे वाला सांचा है तो इसकी वजह से इसमें सात आठ ही बन करके तैयार होंगे। यदि आपके पास बड़ा वाला है तो आप एक साथ ढेर सारा नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं। तो अब हम इसको सिकने देंगे। तो अब चलते हैं हम अपना दूसरा नाश्ता यहाँ पर बनाने के लिए। तो यहाँ पर आलू देखिए हमारा थोड़ा सा पक चुका है। अब हमें डाल देंगे ब्रेड की यहाँ पर स्लाइस। तो इस तरह से देखिए मैंने छः सात ब्रेड की स्लाइस डाल ली है। अब आपको क्या करना है, इसको हमें इस पानी में मिक्स करना है। तो जो हमारे आलू हैं वो पहले से पक चुके हैं और ये बहुत आसानी से ब्रेड इसमें हमारे मिक्स हो जाएगी। तो इस तरह से हमें इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है और आप देखेंगे थोड़ी देर बाद ये पानी बिल्कुल सूख जाएगा और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रह जाएगा। तो हमें ये आटा की तरह लगा करके फ्रेंड्स तैयार करना है। जैसे नॉर्मल आटा होता है ना, उसी तरह से हमें इसको तैयार कर लेना है। तो जब तक इसका पानी अच्छे से सोख नहीं जाता है तब तक हम इसको बराबर चलाते रहेंगे और गैस को हम थोड़ा सा तेज़ रखेंगे ताकि ये हमारा काम जल्दी से हो सके और हम इसकी अच्छी प्यारी सी रेसिपी बना करके तैयार कर सकें। तो इस तरह से देखिए हमने ब्रेड को और आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप थोड़ी देर बाद देखेंगे कि ये हमारा जो आटा होगा बहुत अच्छे से लग करके तैयार हो जाएगा। बस ध्यान रखना ये बिल्कुल भी गीला नहीं रहना चाहिए, पानी बिल्कुल सुखा देना है। तो ये देखिए।
ये हमारा बैटर तैयार हो चुका है। थोड़ा सा हम इसको ठंडा करेंगे। ठंडे होने के बाद हम इसकी बहुत ही प्यारी सी एक रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। तो देखिए आटा ये हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इस तरह से हाथों की हेल्प से हम इसको फैला लेंगे। तो हमें इसको दो इंच के करीब मोटाई रखना है। इससे ज़्यादा ना ही हम पतला रखेंगे, ना ही हम मोटा रखेंगे। तो हम इसको चौकोर शेप दे दे रहे हैं और इससे हम बहुत ही प्यारी डिज़ाइन बना करके अभी तैयार करेंगे। तो देखिए मैंने हाथों की हेल्प से इस तरह से इसको चौकोर कर लिया है और इसको अच्छे से प्लेन कर दिया ताकि ये अच्छे से एक जैसा बन करके तैयार हो। अब आपको ले लेना है चाकू। इस तरह से हम क्या करेंगे, इसको बीच में कट लगाएँगे। तो पहले मैंने बीच में लगा दिया, फिर दूसरी साइड से भी हम इस तरह से इसको काट लेंगे। अब आपको क्या करना है, ये चार भाग में बट गया है। अब हम इसके बीच बीच से और काट लेंगे। तो इस तरह से हमारा ये नाश्ता बन करके फ्रेंड्स तैयार हो जाएगा। तो अभी ये नाश्ता हमारा वैसे तो 80 परसेंट ये पका हुआ है, पर हम इसको और अच्छा नाश्ता बनाने के लिए हम इसको कुछ और करने वाले हैं। तो अब हमें देखिए इस तरह से सारे पीसों को कट कर लेना। बहुत ही साफ पीस कट के तैयार होते हैं, बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होती। और ख़ास बात है कि बहुत ही कम तेल में ये नाश्ता बन करके फ्रेंड्स तैयार भी हो जाता है। तो हमने ये देखिए सारा ये नाश्ता इस तरह से काट करके तैयार कर लिया है और इधर हमने चढ़ा दी है कढ़ाई। कढ़ाई में हमने एक चम्मच तेल डाल दिया है। ज़्यादा आपको कढ़ाई भरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा तेल डालिए और अपने इस नाश्ते को एक बार में जितना आए उतना आप कढ़ाई में इसको डाल दीजिए। तो इस तरह से देखिए जितना कढ़ाई में आएगा हम उतना यहाँ पर नाश्ता डाल देंगे। और अब डालने के बाद हमें क्या करना है, इसको क्रिस्पी होने तक पकने देना है। और जैसे ही आपको लगे कि एक साइड से अच्छा सा सिक चुका है तो हम दूसरी साइड से इसको उलटते पुलटते हुए एक मिनट तक इसको सेकते रहेंगे। इससे आप देखेंगे कि आपका जो नाश्ता हुआ बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार होगा और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगेगा। इस नाश्ते को आप चाहें तो केचप के साथ में या फिर आप किसी चटनी के साथ में खाना चाहते हैं तो इसको आप ले सकते हैं। तो आप सुबह शाम इसको कभी भी बनाइए, बहुत ही ज़्यादा ये नाश्ता आपका खाने में टेस्टी लगेगा। तो आज के लिए ये देखिए हमारा नाश्ता बन करके फ्रेंड्स बिल्कुल तैयार हो चुका है। इस नाश्ते को आप गरम-गरम खाइए, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। आप सुबह शाम इसको चाय के साथ में लीजिए। जब भी आपको कुछ समझ में ना आए कि आपको क्या बनाएं तो आप एक बार इस नाश्ते को ज़रूर बना करके ट्राई कीजिए। तो आज के लिए हमारी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरे चैनल पर नए हैं तो pushpa ki rasoi को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।